नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जहां दोस्तों आइए आज के outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहां से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर भिवानी भास्कर से हरियाणा कंप्यूटर प्रोफेशनल आज जिला मुख्यालयों पर करेंगे प्रदर्शन। जी हाँ, कंप्यूटर प्रोफेशनल संघ के द्वारा दोस्तों आज प्रदर्शन किया जा रहा है। बता दें आप लोगों को, थोड़ा सा आप लोगों को सावधानी बरतनी पड़ेगी। यहाँ पर आप लोग अगर काम के लिए जा रहे हैं तो आप लोगों के सामने परेशानी खड़ी हो सकती है। बताया गया है जिले भर के कंप्यूटर ऑपरेटर रहेंगे हड़ताल पर, सभी तहसीलों सब तहसीलों में काम रहेगा ठप। तो कंप्यूटर पर काम करने वाले दोस्तों ये कर्मचारी हैं जो अलग अलग तरह से यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट पर लगे हुए हैं। ये अपनी मांगों को लेकर लगातार आवाज़ उठा रहे हैं। तो इसी कड़ी में यहाँ पर आज प्रदर्शन किया जा रहा है। यहाँ पर बता दें आप लोगों को, इनकी जो प्रमुख मांगे हैं वो है सभी कच्चे कर्मचारियों को पक्का किया जाए, कौशल रोजगार निगम में भेजने की बजाय इनको वापस डीड्स में शामिल किया जाए, अठावन वर्ष तक सेवा सुरक्षा प्रदान की जाए, यानी कि रोजगार की सुरक्षा ये मांग रहे हैं, पद के अनुसार समान काम समान वेतन दिया जाए। तो इन सभी मांगों को लेकर दोस्तों जो कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं तहसीलों में, सब तहसीलों में कंप्यूटर प्रोफेशनल वो प्रदर्शन कर रहे हैं। आज यहाँ पर भी आप लोग देख पाएंगे कई मांगों को लेकर सोमवार को हड़ताल करेगा हरियाणा कंप्यूटर प्रोफेशनल संघ। तो आज थोड़ी परेशानी हो, आप लोगों को हो सकती है। यहाँ पर कंप्यूटर का काम कई जगह पर थोड़ा सा धीमा मिल सकता है या फिर बिल्कुल ही ठप भी मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए अगली खबर है यमुनानगर से। चार माह से मानदेय न मिलने पर चौदह को आशा वर्कर सिविल सर्जन कार्यालय के बाहर करेंगे प्रदर्शन। जी हाँ, सरकार आशा वर्कर की समस्याओं का समाधान नहीं करेगी तो प्रदर्शन के लिए ये हो जाएंगी मजबूर। तो चार माह से मानदेय न मिलने के कारण जो आशा वर्कर दोस्तों यहाँ पर नाराज है और इन्होंने यहाँ पर मीटिंग कर विरोध जताया है और बताया गया है कि एक ऐप के नाम पर एक ऐप का बहाना बनाकर आशा वर्कर को चार माह से मानदेय का पैसा नहीं मिला है। सरकार ने जो बढ़ोतरी की घोषणा की थी वो तो दूर की बात है, इनको अभी तक पहले वाला तक भी नहीं दिया जा रहा है। चार महीने से इनको मानदेय नहीं मिला है। तो यहाँ पर जो आशा वर्कर हैं ये नाराज़ हैं और चाहती हैं कि सरकार जो घोषणा इन्होंने की थी, सरकार ने अगस्त से नवंबर तक सरकार द्वारा जो बढ़ाया गया मानदेय था वो जारी किया जाए और जो घोषणा थी उसको तुरंत प्रभाव से लागू किया जाए। यमुनानगर से ही अपडेट है। आशा वर्कर के बाद यहाँ पर anganwadi worker भी दोस्तों अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रही हैं। जी हाँ, मांगों को लेकर तेरह को anganwadi worker यूनियन डीपीओ यहाँ पर कार्यालय पर करेंगी प्रदर्शन। तो डीपीओ कार्यालय पर प्रदर्शन की यहाँ पर चेतावनी दी गई है। बता दें आप लोगों को anganwadi worker पहुंची हुई थी यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर ज्ञापन देने के लिए। डीपीओ कार्यालय पर होने वाले प्रदर्शन का नोटिस दिया गया और यहाँ पर बताया गया है भाई जो है आंगनवाड़ी वर्करों के सामने एक तो इनको आंगनवाड़ी केंद्र का किराए की समस्या रहती है, दूसरा यहाँ पर कुकिंग कॉस्ट जो आती है उसकी समस्या रहती है, खाना पकाने के लिए इनके पास जो पैसे आने चाहिए वो समय पर नहीं आते हैं। तो इस तरह की कई परेशानियां हैं। इन सभी मांगों को लेकर यहाँ पर जिन्होंने इन्होंने प्रदर्शन किया है, वही जो है सरकार इनकी तरफ ध्यान नहीं दे रही है, दावे बड़े बड़े कर रही है। कैथल से अपडेट देख लीजिए। सर्व कर्मचारी संघ मांगों को लेकर रोहतक में चार फरवरी को करेगा राज्य स्तरीय रैली। जी हां, राज्य स्तरीय रैली का यहाँ पर दोस्तों तैयारी चल रही है सर्व कर्मचारी संघ के द्वारा। तो बताया गया है हरियाणा में जो चार फरवरी को रोहतक में राज्य स्तरीय रैली करेगा सर्व कर्मचारी संघ, जिसमें प्रमुखता से मुद्दा उठाया जाएगा कच्चे कर्मचारियों का। जी हाँ, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने और निजीकरण को बंद करने, पुरानी पेंशन लागू करने, समान काम समान वेतन जैसी जो प्रमुख मांगे सदा से रही हैं उनको एक बार फिर से मजबूती से उठाने का काम किया जाएगा जो सर्व कर्मचारी संघ है उसके द्वारा। फतेहाबाद से अपडेट है, एनएचएम कर्मचारी 11 को दिल्ली में जंतर मंतर पर करेंगे प्रदर्शन। जी हाँ, कर्मचारी काले बिले लगाकर सरकार के खिलाफ जताएंगे रोष। तो दोस्तों यहाँ पर एनएचएम कर्मचारी भी एक बार फिर से प्रदर्शन के लिए जुट रहे हैं। 11 दिसंबर को ये प्रदर्शन होने जा रहा है दिल्ली में जंतर मंतर पर। बताया गया है अखिल भारतीय स्वास्थ्य एवं एनएचएम कर्मचारी महासंघ के आह्वान पर दोस्तों ये प्रदर्शन किया जाएगा। इसमें यहाँ पर बताया गया है कर्मचारी नेता ने कहा कि नेशनल हेल्थ मिशन विभिन्न केंद्रीय एवं राज्य परियोजनाओं, स्कीमों, प्रोग्रामों, outsourcing कर्मचारी, एम्बुलेंस सेवा 102, 108 के अधीन कार्यरत कोरोना काल के दौरान लगे कर्मचारियों की मांगों को बार बार प्रदेश सरकार के समक्ष समय समय पर उठाता रहा है। केंद्र सरकार को बार बार अनुरोध स्वरूप अवगत कराता रहा है। बावजूद इसके सरकारों का उदासीन रवैया देखकर ये जो प्रदर्शन को मजबूर हैं। तो यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि भाई 11 दिसंबर 2023 को जंतर मंतर पर एक दिवसीय विशाल धरना प्रदर्शन किया जाएगा। भाई समस्या ये है कि विशाल धरने प्रदर्शन किए तो जाते हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती है एक दिन के धरने से। और दूसरी सबसे बड़ी परेशानी ये है कि जो मीडिया है, नेशनल मीडिया, जिसको कवर करना चाहिए कि भाई देश में क्या चल रहा है, कर्मचारी इतने परेशान हैं, जो टीवी मीडिया एक तरह से कह सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, वो इन चीज़ों को कवर नहीं करता है तो खबर है जो बड़ी नहीं बन पाती है। इस वजह से भी बहुत सारी जो है परेशानियां और सरकार निश्चिंत होकर रहती है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए रोहतक भास्कर से अपडेट है। पहले कार्यरत कर्मचारियों को नहीं मिला पीएफ, कंपनी को दोबारा मिला टेंडर। जी हाँ, बिजली विभाग की दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है कि इस कंपनी ने वर्ष 2016 से 2021 तक पहले भी टेंडर लिया है। 200 कर्मचारियों का जो है पीएफ दोस्तों अभी तक यहाँ पर नहीं दिया है, लेकिन इस कंपनी को दोबारा फिर से टेंडर दे दिया गया है। यानी कि पुराने का काम पूरा नहीं किया, पुराने जो टाइम में जो कर्मचारी जो काम कर रहे थे 2016 से 2021 के बाद इक्कीस तक यहाँ पर, तो उनका तो पीएफ आज तक नहीं दिया, जबकि अगला टेंडर फिर से मिल गया कंपनी को। तो यहाँ पर कर्मचारी जो है वो नाराज़ हैं और आवाज़ उठा रहे हैं, भाई जो कंपनी है वो पहले से ही कर्मचारियों की जो सुविधाएं होती है उनको देने में असफल रही है और बावजूद उसके दोबारा से टेंडर इसी को जारी कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हैं कि कुछ संदेह के दायरे में है चीज़ें। बताया गया है यहाँ पर बिजली निगम में मेंटेनेंस का काम करने वाले कंपनी के कर्मचारियों को पीएफ की राशि नहीं मिली है, जबकि उसी कंपनी को दोबारा काम करने का टेंडर दे दिया गया है। कर्मचारी अपने पीएफ का पैसा हासिल करने के लिए इधर उधर भटक रहे हैं। उन्होंने सीएम विंडो पर भी जाकर अपना हक लेने की कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो आप लोग देख पाते हैं भाई किस तरह से कर्मचारियों का शोषण करने के बावजूद भी बार बार उन्हीं कंपनियों को टेंडर दे दिया जाता है। तो इसे स्पष्ट एक तरह से बू आ रही है कि यहाँ पर अधिकारियों या फिर टेंडर कंपनी जो मालिक होते हैं उनके मिली भगत का इशारा भी हो सकता है। तो किस तरह से यहाँ पर जो है कर्मचारी को जो सुविधा देनी चाहिए, जो उनका हक है वो भी नहीं दे पा रहे और फिर भी उन्हीं कंपनियों को टेंडर दिया जा रहा है, जबकि इस तरह के मामले हैं जो नहीं होने चाहिए थे। जबकि जो कंपनी मालिक हैं, जो ठेकेदार हैं, उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि इन्होंने नियम के अनुसार जो है ठेका लिया है और उसी के अनुसार ये काम करते हैं, इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं बता पाएंगे। भाई नियम तो ये भी है कर्मचारियों का पीएफ कटना चाहिए, तो क्यों नहीं कट रहा है ये बता दीजिए, और तो ज़्यादा कुछ कर्मचारी शायद नहीं जानना चाहते हैं। इशारे से देख लेते हैं। बिजली कर्मचारी मांगों पर कल करनाल में करेंगे ललकार रैली। तो बिजली कर्मचारी यहाँ पर ललकार रैली में भाग लेने की दोस्तों बोल रहे हैं। बताया गया है एचएसईबी वर्कर यूनियन की मीटिंग सिविल लाइन ऑफिस में हुई है, जिसमें कल जो होने वाली रैली है 12 दिसंबर को ललकार रैली, उसमें बढ़ चढ़कर भाग लेने की आह्वान इन्होंने किया है। बताया गया है हरियाणा के जो कच्चे कर्मचारी उनको पक्का किया जाए, कौशल रोजगार निगम को भंग किया जाए, निजीकरण पर रोक लगाने जैसी प्रमुख मांगे, ऑनलाइन ट्रांसफर पॉलिसी को रद्द किए जाने जैसी मांगे इन्होंने उठाई है। जोखिम भत्ता दिया जाए, एक्स ग्रेसिया पॉलिसी लागू की जाए, सभी बीमारियों पर कैशलेस मेडिकल की सुविधा दी जाए। तो ये सारी की सारी मांगे दोस्तों बिजली कर्मचारी जो है उठा रहे हैं, एचएसबी जो कर्मचारी संघ है। और अंत में देख लीजिए, बता दें आप लोगों को आंदोलन पर राशन डिपो यहाँ पर होल्डर, जी हाँ, आज जो राशन डिपो होल्डर हैं जो राशन वितरित करते हैं गांव में या शहरों में, वो भी आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों इससे पहले बता दें कि ये जो है कमीशन पर काम करते हैं, लेकिन अब यहाँ पर ये भी तीस हज़ार रुपये मंथली सैलरी की डिमांड कर रहे हैं। बताया गया है जनवरी से बंद करेंगे राशन बांटना, इकतीस दिसंबर तक देंगे ज्ञापन, तीस को पुतले फूकेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है भाई जो राशन एक तरह से जो होता है राशन कार्ड, एक डिपो पर कम से कम छः सौ करने चाहिए। राशन डीलर की जो मानदेय है वो मासिक मानदेय वो तीस हज़ार रुपये महीना होना चाहिए। डीलर की जो रिटायरमेंट आयु है जिसको यहाँ पर इन्होंने बताया है पैंसठ से सत्तर वर्ष तक किया जाना चाहिए। तो इस तरह की मांगों को लेकर ये जो है चाहते हैं कि सरकार इन पर ध्यान दे। और डीलर का काम बंद होने के बाद दस हज़ार रुपये यानी कि रिटायरमेंट कह सकते हैं एक तरह से होने के बाद उसको दस हज़ार रुपये मासिक पेंशन भी ये मांग रहे हैं। और किसी भी परिजन की मृत्यु होने पर पचास लाख रुपए की सहायता राशि इनको दी जाए, इस तरह की मांग भी इन्होंने उठाई है। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.